नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा में मौजूद तनाव को कम करने के लिए दोनों देशों के बीच लगातार वार्ता हो रही है। वहीं दूसरी ओर ड्रैगन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। एक ओर चीन सीमा पर अमन चैन की बात कर रहा है तो दूसरी ओर एलएसी पर अपनी सैन्य शक्ति को लगातार बढ़ा रहा है। समाचार एजेंसी एएनआई के अनुसार चीनी सेना पूर्वी लद्दाख के एलएसी क्षेत्र पर अपनी सैन्य क्षमता लगातार बढ़ा रही है। खबर है कि चीन ने एलएसी पर दस हजार से अधिक सैन्य समेत अन्य सैन्य साजो सामान वहां तैनात किया है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 25 से 29 जून तक रांची समेत आसपास के क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे और गरज के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार साइक्लोन सर्कुलेशन व टर्फ लाइन का असर के कारण 29 जून तक राज्य में उत्तरी व मध्य जिलों, दक्षिणी पूर्वी इलाकों में गरज के साथ वज्रपात होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार सबसे कम बारिश होने वाले जिलों में देवघर, पाकुड़, गुमला, दुमका है। चौदह दिन बाद भी फीस माफी का आदेश जारी नहीं कर सके मंत्री। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो निजी स्कूलों में लॉकडाउन अवधि की ट्यूशन फीस तो माफ नहीं करा सके। निजी स्कूलों के साथ बैठक में जिन बातों पर सहमति बनी थी उससे संबंधित आदेश भी अभी तक जारी नहीं हो सका है। वार्षिक शुल्क के साथ अन्य शुल्क नहीं लेने की भी फाइल स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा अन्य विभागों में चौदह दिन से इधर उधर घूम रही है। इधर स्कूल द्वारा ट्यूशन फीस चुकाने को लेकर अभिभावकों के पास लगातार मैसेज आ रहे हैं। झारखंड में तेरह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो हजारीबाग से चार, खूंटी से दो, पूर्वी सिंहभूम से दो, रांची से एक, देवघर से एक, पलामू से एक, सरायकेला एक, लोहरदगा से एक है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बाईस सौ छह से बढ़कर बाईस सौ उन्नीस हो गई, जबकि पंद्रह सौ पचहत्तर लोग स्वस्थ हुए और बारह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चार लाख बहत्तर हजार नौ सौ पचासी है, जबकि दो लाख इकहत्तर हजार छः सौ अठासी लोग स्वस्थ हुए और चौदह हजार नौ सौ सात की मृत्यु हो गई। झारखंड में बारहवीं मौत, हजारीबाग निवासी। झारखंड में बुधवार को संक्रमण से एक और व्यक्ति की मौत हो गई। राज्य में अब तक संक्रमण से बारह लोगों की मौत हो चुकी है। बताया जा रहा है कि मृतक व्यक्ति हजारीबाग का रहने वाला था। उधर बुधवार को पचपन लोगों ने स्वस्थ भी हुए हैं, जो सिमडेगा से बयालीस, लोहरदगा से चार, रांची से चार, पूर्वी सिंहभूम से दो, लातेहार से दो, गुमला से एक लोग स्वस्थ हुए हैं। लॉकडाउन में 6.89 लाख लोग झारखंड लौटे, 2.9 लाख लोग को रोजगार। वैश्विक महामारी की वजह से देश भर में घोषित लॉकडाउन के दौरान देश के अलग अलग हिस्सों में 6.89 लाख से अधिक लोग झारखंड लौटे। इसमें से पाँच लाख ग्यारह हजार छः सौ तिरसठ को प्रवासी मजदूर के रूप में चिन्हित किया गया है। इन मजदूरों में से दो लाख नब्बे हजार से अधिक लोगों का ग्रामीण विकास विभाग ने सर्वे किया, जिसमें पाया कि दो लाख कुशल श्रमिक हैं, जबकि नब्बे हजार अकुशल श्रमिक हैं। झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने बताया कि इन कुशल और अकुशल श्रमिकों को रोजगार देने के लिए बृहत योजना है, जिस पर सरकार काम कर रही है। उन्होंने बताया कि भारी संख्या में लोगों को मनरेगा से जोड़ा जा चुका है।
देवघर में ई पूजा की तैयारी। संक्रमण को देखते हुए श्रावणी मेला के आयोजन की कोई तैयारी नहीं है। राज्य सरकार इस सावन देवघर और वासुकीनाथ में ई पूजा के आयोजन की तैयारी कर रही है। आपको बता दें कि पर्यटक विभाग ने इससे संबंधित प्रस्ताव तैयार किया है। प्रस्ताव मुख्यमंत्री Hemant Soren की सहमति के लिए भेज दिया गया है। इस पर एक से दो दिनों में अधिकारियों के साथ बैठक कर मुख्यमंत्री निर्णय ले सकेंगे। झारखंड में अभियान सम्मान का आयोजन, डीजीपी ने दिया आदेश। झारखंड पुलिस ने अपने कार्मिकों को उनके अच्छे काम के लिए सम्मानित करने का निर्णय लिया है। इस सम्मान अभियान के तहत अगले 60 दिनों तक सम्मान कार्यक्रम का आयोजन होगा। डीजीपी एमवी राव के आदेश पर राज्य भर में सिपाही, हवलदार और चतुर्थवर्गीय पुलिसकर्मियों की समस्याओं के समाधान के लिए इसका आयोजन किया जाएगा। डीजीपी के आदेश के मुताबिक इस संक्रमण काल ड्यूटी में झारखंड पुलिस का काम काफ़ी सराहनीय रहा है। ऐसे में पुलिसकर्मियों के मनोबल को बढ़ाने के लिए उनकी समस्याओं के प्रति संवेदनशील होकर उसे सुलझाने की जरूरत है। झारखंड की कोयला परियोजनाओं में टेंडर फंडिंग मामले में हाई कोर्ट का फैसला। झारखंड की दो कोयला परियोजनाओं में टेंडर फंडिंग के मामले में झारखंड हाई कोर्ट ने बुधवार को अपना फैसला सुना दिया। इस मामले में माननीय उच्च न्यायालय ने टेंडर फंडिंग के आरोपी नक्सली बीरबल गांजू और साथी ट्रांसपोर्ट की जमानत अर्जी खारिज कर दी। बता दें कि चतरा जिला के टंडवा प्रखंड स्थित मगध और अम्रपाली कोल परियोजना पर टेंडर फंडिंग के आरोप लगे थे। झारखंड में बाईस हजार शिक्षक भर्ती की तैयारी शुरू। झारखंड राज्य के प्राइमरी से लेकर प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसे लेकर स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। दिसंबर 2020 तक सेवानिवृत्त होने वाले हाई और प्लस टू के शिक्षकों की लिस्ट जिलों से मांगी गई है। इसके आधार पर रिक्तियां तय की जाएगी। इस पर नियुक्तियां प्रक्रिया शुरू हो सकेगी। आपको बता दें कि हाई और प्लस टू स्कूलों में दस हज़ार और प्राइमरी व मिडिल स्कूलों में बाईस हज़ार शिक्षक के पद रिक्त हैं। निजी लैब में अब सस्ते में होगी जांच। झारखंड में अब लोग निजी लैब में सस्ती दर में संक्रमण की जांच करा सकेंगे। झारखंड सरकार निजी लैब में ली जाने वाली शुल्क कम करने की तैयारी कर रही है। स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने इसकी पुष्टि की है। मालूम हो कि निजी लैब में फिलहाल जांच शुल्क पैंतालीस सौ रुपये लिए जा रहे हैं। यह शुल्क काफ़ी अधिक है। राज्य सरकार इसे कम करने पर विचार कर रही है। जूम ऐप का स्कूलों ने किया बहिष्कार। संक्रमण काल में ऑनलाइन एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए रांची के तमाम स्कूलों ने जूम ऐप को अपनाया। इस ऐप को बेहतर विकल्प बनाया गया। भारत व चीन के साथ सीमा पर बढ़ते तनाव के बाद शिक्षा जगत से विरोध के स्वर उठने लगे हैं। अधिक स्कूलों ने जूम ऐप को किनारा कर दिया है। स्कूल ने इसके बदले दूसरे ऐप के जरिए पठन पाठन प्रक्रिया का संचालन करना शुरू कर दिया है।
नवोदय विद्यालय में नामांकन एक जुलाई से शुरू होगी। नवोदय विद्यालय में नए सत्र के लिए नामांकन की प्रक्रिया जुलाई से शुरू होगी। नवोदय विद्यालय समिति की माने तो छठी कक्षा के लिए एक जुलाई से ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। वहीं नौवीं कक्षा के लिए तीन अक्टूबर से आवेदन लिया जाएगा। बता दें कि नवोदय विद्यालय में नामांकन के लिए ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे के लिए पचहत्तर प्रतिशत सीटें आरक्षित होती है, जिसमें से सड़सठ प्रतिशत छात्र और तैंतीस प्रतिशत छात्राओं के लिए सीटें आरक्षित रहती है। मुख्यमंत्री Hemant Soren से मंगलवार को कांके रोड रांची स्थित उनके आवास पर रांची उपायुक्त राय महिमापत रे ने मुलाकात कर मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए पाँच लाख रुपए का चेक सौंपा। संक्रमण से निपटने के लिए रांची प्रशासन के इच्छुक कर्मियों ने एक दिन का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में जमा किया। उपायुक्त ने सीएम को बताया कि वैश्विक महामारी से संघर्ष के लिए जिला प्रशासन के कर्मचारियों ने राज्य सरकार को सहायता राशि प्रदान की है। सिमडेगा में किसानों के बीच डोलोमाइट का वितरण। सिमडेगा के ठेठईटांड़ प्रखंड मुख्यालय स्थित कृषि विभाग में डोलोमाइट का वितरण किया जा रहा है। प्रखंड के विभिन्न गांवों में कृषकों के बीच डोलोमाइट का वितरण निःशुल्क किया जा रहा है। प्रभारी ने बताया कि डोलोमाइट को टाण खेत में डालकर जोताई किया जाता है, जिससे डोलोमाइट अम्लीय मिट्टी को क्षारीय मिट्टी बनाने के साथ उर्वरक शक्ति बढ़ाने में काम करता है। बीआरओ के बाद अब एलएनटी कंपनी को चाहिए झारखंड के कुशल श्रमिक। लॉकडाउन की मार के बीच झारखंड के श्रमिकों के संगठित रूप से दूसरे राज्यों में जाकर काम करने की प्रक्रिया बदल रही है। देश की जानी मानी कंपनियाँ राज्य के श्रमिकों के हुनर की वाजिब कीमत देने को तैयार होने लगी है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बाद अब एलएनटी झारखंड की श्रमिकों को निर्माण क्षेत्र में काम देने के लिए आगे आई है। कंपनी ने झारखंड से पाँच हजार श्रमिकों के लिए अनुरोध किया है। सैलून पार्लर खोलने के लिए नाई संघ का धरना। अखिल भारतीय नाई संघ ट्रेड यूनियन तुपुदाना की ओर से सैलून और पार्लर खोलने की मांग को लेकर सांकेतिक धरना दिया गया। संगठन ने नेताओं से कहा कि हजामत से जीविका चलाने वाले नाई समेत अन्य समाज के लोग लॉकडाउन की वजह से परेशान हैं, उनके सामने जीविका की समस्या आ गई है। उधर जामताड़ा निवासी अभिजीत भंडारी ने नाई समाज के लिए सरकार से आर्थिक पैकेज का ऐलान करने को कहा है। पलामू में साप्ताहिक क्विज, ग्रामीणों ने पुलिस को बनाया बंधक। पलामू जिला के विद्यार्थियों ने डीजी क्लास के साथ होने वाले साप्ताहिक क्विज में हैट्रिक लगाई है। सप्ताह के अंत में होने वाली क्विज प्रतियोगिता में लगातार तीन हफ्ते तक जिलों के विद्यार्थियों ने परचम लहराया है। इस मौके पर उपायुक्त डॉक्टर शंतनु कुमार अग्रहरी ने विद्यार्थियों, शिक्षक तथा अभिभावकों को बधाई दी है। उधर पलामू के चैनपुर थाना क्षेत्र के गाँव में लोगों ने पुलिस को एक टीम को बंधक बना लिया। इनका कहना था कि पुलिस एक हवलदार और उसकी पत्नी की शिकायत पर एकतरफा कार्रवाई कर रही है। करीब चार घंटे बाद एसडीओ ने लोगों को आश्वासन दिया कि मामले की निष्पक्ष जांच होगी। इसके बाद लोगों ने जाम हटाया।
हज यात्रा निरस्त, झारखंड के बाईस सौ इक्यासी ज़ायरीन हज पर नहीं जा पाएंगे। हज यात्रा पर जाने की इच्छा रखने वाले लोग इस बार काबा का दीदार नहीं कर पाएंगे। संक्रमण को देखते हुए इस साल हज यात्रा 2020 पर रोक लगा दी गई है। बता दें कि झारखंड के विभिन्न इलाकों से कुल बाईस सौ इक्यासी ज़ायरीन ने इस वर्ष हज पर जाने के लिए केंद्रीय हज कमेटी में आवेदन दिया है, जिसमें से 450 लोग रांची से सम्मिलित हैं। लोकायुक्त का आरोप, अपने अफसर को बचाता है एसीबी। भ्रष्टाचार के मामले की जांच पर सरकार और लोकायुक्त आमने सामने हैं। लगातार दूसरे दिन भी लोकायुक्त जस्टिस ध्रुव नारायण उपाध्याय सरकारी जांच एजेंसी पर खफा दिखे। उन्होंने कहा कि लगभग सभी विभागों में भ्रष्टाचार व्याप्त है। मंत्रिमंडल निगरानी व एसीबी की कार्रवाई छोटी मछलियों तक ही सीमित रहती है, लेकिन इस भ्रष्टाचार के केंद्र में जो अफसर क्लास टू अफसर होते हैं उन्हें बचाया जाता है। इतना ही नहीं, भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो किसी न किसी प्रकार से रिपोर्ट व पत्राचार के माध्यम से लोकायुक्त की शक्तियां की गलत व्याख्या करता है और ऐसा करने का प्रयास भी करता है। हजारीबाग में रातों रात ही ओडीएफ हो जा रहा गांव, ग्रामीण हैरान। रात में खुले में शौच जाने वाले ग्रामीण का गांव सुबह होते ही ओडीएफ हो जा रहा है। यह सुनकर ग्रामीण हैरान हैं। आपको बता दें कि गांवों को खुले में शौच से मुक्त करने की कारस्तानी हजारीबाग के पेयजल स्वच्छता विभाग कर रहा है। घरों में शौचालय नहीं है तो गांव के बाहर ओडीएफ का बोर्ड कैसे लग गया है, इसकी जानकारी गांव के मुखिया तक को नहीं है। ऐसे में ग्रामीणों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया है। वंदे भारत मिशन के तहत यूक्रेन से लौटे चौदह स्टूडेंट। वंदे भारत मिशन के तहत क्यू यूक्रेन से चौदह मेडिकल स्टूडेंट बुधवार को झारखंड वापस लौटे। यूक्रेन से एयर इंडिया के फ्लाइट से नई दिल्ली और नई दिल्ली से बिहार एयरपोर्ट पर उतरे। उसके बाद पुलिस की मौजूदगी से सभी को हजारीबाग लाया गया। उधर कर्नाटक से दो सौ अट्ठाईस श्रमिक स्पेशल ट्रेन से बुधवार को धनबाद पहुंचे। स्वतंत्रता दिवस पर पुरस्कार के लिए 20 पुलिस पदाधिकारी के नाम भेजे जाएंगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने स्वतंत्रता दिवस समारोह 2020 के अवसर पर विशिष्ट और सराहनीय सेवा के लिए राज्य के 20 पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों के नाम की अनुशंसा केंद्र सरकार से करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। बता दें कि विशिष्ट सेवा के लिए दो राष्ट्रपति पुलिस पद और सराहनीय सेवा में 18 पुलिस पदक प्रदान करने के लिए स्क्रीनिंग कमेटी ने सीएम को प्रस्ताव भेजा था। राशन लाभुकों को मिलेगा फोर्टिफाइड चावल। राज्य में एनीमिया को दूर करने को लेकर सरकार सभी जिलों में फोर्टिफाइड चावल का वितरण जन वितरण प्रणाली से करने की तैयारी में है। करीब दो पॉइंट छः चार करोड़ राशन लाभुकों के साथ साथ सरकारी स्कूलों के बच्चों को मध्याह्न भोजन और आंगनबाड़ी में इस चावल का वितरण किया जाएगा। इसे लेकर खाद्य आपूर्ति विभाग अपनी तैयारी में जुट चुका है। पहले चरण में पायलट प्रोजेक्ट के माध्यम से इस योजना को रामगढ़ जिला में शुरू किया जाएगा।
रामगढ़ में छिन्नमस्तिका मंदिर का कपाट बंद होने के बावजूद भी श्रद्धालु पूजा करने के लिए पहुंच रहे हैं, जिससे पुलिस प्रशासन परेशान है। झारखंड पेरेंट्स एसोसिएशन फीस माफी को मांग को लेकर आंदोलन पर है। रामगढ़ में एकल अधिनियम के कार्यकर्ताओं के बीच आर्सेनिक एल्बम का वितरण किया गया। देवघर में सखी मंडल की महिलाओं को जाल बनाने का प्रशिक्षण दिया गया। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.